हेलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे ms word और ms word में किसी भी सेंटेंस या पैराग्राफ को हिंदी में कैसे ट्रांसलेट किया जाता है। तो बहुत आसानी से मैं आपको बताने वाला हूँ, बिल्कुल सिंपल स्टेप है जिसको फॉलो करके आप किसी भी इंग्लिश में लिखे हुए पैराग्राफ को आप बहुत आसानी से हिंदी में ट्रांसलेट कर लोगे। अगर आपको किसी और लैंग्वेज में भी ट्रांसलेट करना है तब भी आप कर लोगे। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ, बहुत सिंपल स्टेप है कैसे आपको ms word में किसी भी पैराग्राफ को ट्रांसलेट किया जाता है हिंदी में। तो चलते हैं कंप्यूटर के स्क्रीन पे और मैं आपको दिखाता हूँ कैसे ट्रांसलेट करना है।
तो आ गए हम अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे और यहाँ पे हम सबसे पहले ms word open करेंगे और ms word में आप देख सकते हो एक ये पैराग्राफ है जो इंग्लिश में है और हम इसे हिंदी में ट्रांसलेट करना चाहते हैं। तो इसके लिए बहुत सिंपल स्टेप है। सबसे पहले आपको इस पूरे पैराग्राफ को सिलेक्ट कर लेना है। तो हमने यहाँ पे पैराग्राफ को सिलेक्ट कर लिया है। पैराग्राफ को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे रिव्यू में जाना है। तो रिव्यू में आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप रिव्यू में क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको ट्रांसलेट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो ट्रांसलेट पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ट्रांसलेट सिलेक्शन लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आपको ट्रांसलेट सिलेक्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको आप देख सकते हो यहाँ पे आपका जो ट्रांसलेट वाला ये पैराग्राफ है तो यहाँ पे आ गया है और इसको यहाँ से आप यहाँ पे हिंदी यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। जिस लैंग्वेज में आपको ट्रांसलेट करना है उसको यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो हम यहाँ पे हिंदी सिलेक्ट कर लेते हैं। तो हिंदी यहाँ से हमने सिलेक्ट कर लिया है और हिंदी जैसे हमने यहाँ पे सिलेक्ट कर दिया तो यहाँ पे आप देख सकते हो पूरा हमारा जो ये पैराग्राफ है वो हिंदी में ट्रांसलेट होकर आ चुका है। तो अब इसको यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से इंसर्ट कर लेना है। तो यहाँ पे आपको नीचे हम इसके चाहते हैं कि ये इंसर्ट हो जाए, तो यहाँ से आप इसे कॉपी करके भी यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हो और यहाँ से डायरेक्ट क्लिक करके भी यहाँ पे इंसर्ट पे क्लिक करके भी आप इंसर्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे आ गया है इंसर्ट होकर और यहाँ से हम इसे अब क्लोज कर देंगे। तो यहाँ से हम इसे क्लोज कर देंगे और यहाँ पे आप देख सकते हो जो हमारा पैराग्राफ था हिंदी में ट्रांसलेट हो चुका है और बहुत अच्छे तरीके से ट्रांसलेट हुआ है। तो इस तरीके से आप किसी भी सेंटेंस या फिर पैराग्राफ को हिंदी में ट्रांसलेट कर सकते हो। और ऐसे ही कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। हमारे चैनल पे बहुत सारी कंप्यूटर से रिलेटेड वीडियो है, आप देख सकते हो। Thank you.